Hello and welcome to Loveneesh sir की class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर पैंतालीस, जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है हिंदी विषय से, जिसमें हम पाठ ऐसे-ऐसे जो कि एक एकांकी है उसको जारी रख रहे हैं। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हमने विष्णु प्रभाकर जी द्वारा लिखी एकांकी के कुछ भाग को पढ़ा और समझा। इसमें अब तक आपने जाना कि इसमें बच्चों के मनोविज्ञान का चित्रण किया गया है कि बच्चा कैसे सोचता है। अब तक आपने यह भी जाना कि मोहन की बीमारी के उपचार के लिए वैद्य जी को बुला लिया गया है। और अब उससे आगे पिता, वैद्य जी शाम तक ठीक था, दफ्तर से चलते वक्त रास्ते में एकदम बोला मेरे पेट में दर्द होता है, ऐसे-ऐसे होता है, समझ नहीं आता ये कैसा दर्द है। वैद्य जी, अभी बता देता हूं, असल में बच्चा है, समझा नहीं पाता है। नाड़ी दबाकर, वात का प्रकोप है। मैंने कहा बेटा जीभ तो दिखाओ। मोहन जीभ दिखा निकालता है। कब्ज है, पेट साफ नहीं हुआ है। पेट टटोलकर, हम्म पेट साफ नहीं हुआ है, मल रुक जाने से वायु बढ़ गई है। क्यों बेटा? हाथ की उंगलियों को फैलाकर फिर सिकोड़ते हैं। ऐसे-ऐसे होता है? मोहन कराह कर, जी हाँ। ओह। वैद्य जी हर्ष से उछलकर, मैंने कहा था ना, मैं समझ गया, अभी पुड़िया भेजता हूँ। मामूली बात है, यह मामूली बात कभी कभी बड़ों को भी छका देती है, समझने की बात है। मैंने कहा आओ जी दीनानाथ जी, आप ही पुड़िया ले लो। मोहन की माँ से, आधे आधे घंटे पर गर्म पानी से देनी है, दो तीन दस्त होंगे बस, फिर ऐसे-ऐसे ऐसे भागेगा जैसे गधे के सिर से सींग। तो देखा आपने, वैद्य जी के आने पर वैद्य जी ने मोहन का परीक्षण किया और वैद्य जी के अनुसार उन्हें ये पता चल गया कि इसको गैस का दर्द है। कई बार पेट में गैस बन जाती है ना, उसका दर्द है। तो फिर वैद्य जी ने कहा कि मैं उसको ठीक करने के लिए पुड़िया भेज देता हूँ, आप उसको मंगवा लीजिए। तो आज का तो सीन ये था। चलिए अब हम चलते हैं अपने प्रश्नोत्तर पर। तो अब ऊपर दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और फिर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो प्रश्न नंबर एक है कि वैद्य जी ने मोहन की जांच के बाद क्या बीमारी बताई। तो बहुत आसान है कि मोहन की जांच के बाद वैद्य जी ने बताया कि मोहन को पेट साफ ना होने के कारण वात यानी गैस का दर्द हुआ है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है कि वैद्य जी खुशी से क्यों उछल पड़े? कि वैद्य जी खुशी से इसलिए उछल पड़े क्योंकि उन्हें मोहन की बीमारी की वजह का पता लगा लिया था, उन्होंने उन्हें नहीं पता लग गया था। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं या यहाँ पर इसको काट के आप लिखोगे उन्होंने उन्होंने मोहन की बीमारी का पता लगा लिया था। फिर प्रश्न नंबर तीन, वैद्य जी ने दीनानाथ जी से क्या लेने को कहा? तो वैद्य जी ने दीनानाथ जी से पुड़िया लेने को पुड़िया लाने को कहा। फिर प्रश्न नंबर चार, छका देना मुहावरे का अर्थ पता लगाकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए। देखिए, छका देने का मतलब होता है चकमा देना या अत्यंत किसी को परेशान कर देना। तो वात का दर्द वैसे तो साधारण रोग है, यानी गैस का दर्द आपने भी सुना होगा ना, कई बार गैस बन जाती है, लेकिन कभी कभी ये बड़ों को भी, बड़े बड़ों को भी छका देती है, ठीक है। और फिर प्रश्न नंबर पाँच, मोहन की माँ ने मोहन की माँ से वैद्य जी ने क्या बात कही? तो मोहन की माँ को वैद्य जी ने बताया कि उन्हें मोहन की बीमारी का पता चल गया है और बहुत मामूली बात है। चलिए अब हम गतिविधि करते हैं। तो गतिविधि है कि क्या आपने कभी ऐसा बहाना बनाया है जिसमें बिना बीमारी के भी डॉक्टर के पास आपको जाना पड़ा? याद करके लिखिए। तो देखिए, इसका उत्तर ऐसे भी हो सकता है कि एक बार की बात है जब मैंने स्कूल का गृह कार्य नहीं किया था और घर में पेट दर्द का बहाना बना दिया, तो मेरे पिताजी मुझे डॉक्टर के पास ले गए और मुझे कड़वी दवाई भी खानी पड़ गई। ऐसा होता है कई बार। चलिए अब दूसरी गतिविधि देखते हैं। दूसरी गतिविधि है, आपके अनुसार आपके घरों में पुड़िया शब्द का प्रयोग किस कार्य के लिए किया जाता है, सोचकर लिखिए। तो देखो, पुड़िया शब्द का प्रयोग कम मात्रा में जब कोई चीज़ कागज़ में लपेट कर दी जाती है तब किया जाता है, है ना, तभी तो किया जाता है ना उसका प्रयोग। जैसे दवाई की पुड़िया, दवाई की पुड़िया, ठीक है, और खाने की पुड़िया, है ना, और चना जोर गरम की पुड़िया, चना जोर गरम की पुड़िया। तो इस तरह से हम पुड़िया शब्द का प्रयोग करते हैं। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और टेलीग्राम ऐप पर हमारा चैनल loveneeshsirkiclass उसको ज्वाइन करना ना भूलिएगा, जिसको ज्वाइन करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। लेकिन ये भी याद रखें, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और दो गज अथवा छः फीट की शारीरिक दूरी का पालन करें। और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण अवश्य करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और ज़िंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।